Hello everyone, I hope आप सब ठीक होंगे। ज़रा एक बहुत इम्पॉर्टेंट एक चीज़ करवाने लगा हूँ मैं आज। जो भी ये लोग ये वीडियो देखें, it is a request that kindly focus fully upon this. जिन लोगों का एग्ज़ाम है, बेसिकली ये एक पास्ट एग्जामिनर की रिपोर्ट है अपॉन Business and Technology, यानी F1/FBT के एग्ज़ाम पे सितंबर 2021 से अगस्त 2022 तक जितने भी एग्ज़ाम्स हुए फॉर FBT, उसके ऊपर एग्जामिनर ने एक रिपोर्ट बनाई। और जैसे कि आपको पता होगा, जब भी एग्जामिनर अपनी रिपोर्ट सामने लेकर आता है तो उसके अंदर मोस्ट डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस जो थे उनको सामने लेकर आता है और उनको एक्सप्लेन करता है। आज हम ज़रा देखेंगे द मोस्ट डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस जो कि इस रिपोर्ट के अंदर हैं, क्या हम लोगों ने वो कवर अप किए और कहाँ से एक बुक के अंदर कहाँ पे वो लिखे हुए हैं, नोट्स के अंदर जो मैंने अपने स्टूडेंट्स को दिए हुए हैं, जितने भी नोट्स उनके अंदर वो चीज़ें कहाँ पे लिखी हुई हैं। Let's take a look at that. सबसे पहले जो क्वेश्चन है हमारे पास, एग्जाम्पल नंबर वन, यहाँ पे इसको अगर पढ़ें तो ये कहता है that in an In a national economy, an increase in expenditure will lead to a much larger final increase in national income. भाई उसने नीचे क्वेश्चन पूछे, which of the following defines this outcome? क्या ये जो ऊपर डेफिनेशन लिखी गई है ये मल्टीप्लायर से लिंक्ड है या एग्रीगेट डिमांड से लिंक्ड है, इन्फ्लेशन से लिंक्ड है या फिर एक्सेलरेटर से लिंक्ड है? अब अगर आप लोगों को याद हो या फिर वो लोग जिन्होंने मेरे से लेक्चर्स लिए, तो बुक के ऊपर एक पेज नंबर 180 में और चैप्टर नंबर इसका है एक्सटर्नल एनालिसिस इकोनॉमिक फैक्टर्स वाला चैप्टर नंबर ये बनता है आपका सिक्स, जिसके अंदर हम लोगों ने पढ़ा था डिमांड साइड और मैक्रो इकोनॉमिक्स माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। और उसके अंदर मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था of this of this multiplier. Basically multiplier का कॉन्सेप्ट क्या कहता था कि फॉर एग्जाम्पल आज हम लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कहीं पे, अगर गवर्नमेंट है, इस एमसीक्यूज को एक्सप्लेन करने लगूं, basically what was the concept, अगर हमें याद हो तो हम लोग कहते थे फॉर एग्जांपल आज अगर वन थाउजेंड डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट करके मैं एक बिजनेस शुरू करने लगा हूँ, this would mean कि I would have to start a factory some sort of, ठीक है, एक फैक्ट्री शुरू करूंगा, फैक्ट्री के अंदर लोगों को मैं एम्प्लॉय करूंगा। अब उन लोगों को मैं क्या दूंगा, I will give them some kind of salary, ठीक है, उनको सैलरी दी जाएगी। This salary that I have given to these employees, they are going to spend it on in a number of ways. वो लोग जाके दे वो लोग जाके अपने ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें ख़रीदेंगे, things they have to eat, things they have to buy, things they have to wear like clothes and other things और luxury items, anything that they buy. जितने ज़्यादा उनके पास पैसे आएंगे, the more the salary these employees have, इतनी ज़्यादा इनकी स्पेंडिंग होगी। And the more they spend, जिन लोगों से ये लोग चीज़ें खरीद रहे हैं, द शॉप ऑनर्स एंड जिनका बिजनेस है आगे further clothes and luxury items का, खाने पीने का, होटल्स का, वहां पे जितना ये लोग स्पेंड अप करेंगे they will get even more income. तो ये इनकम आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट की वजह से ट्रिकल डाउन हो रही है टुवर्ड्स द एम्प्लॉयज, और एम्प्लॉयज फर्दर स्पेंड कर रहे हैं, जो शॉप ऑनर्स है फिर वो अपने ज़रूरत की ज़िंदगी की चीज़ें खरीदेंगे, और इस तरह से अब इस तरह से ये लोग क्या कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट पे इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं और जो एक्सपेंस है वो इंक्रीज होता जा रहा है लोगों का, लोग अपने आप को संभाल पा रहे हैं because they are getting money. अब इसी चीज़ को अगर मैं वन थाउजेंड डॉलर की जगह वन हंड्रेड डॉलर से बिजनेस शुरू करता, दिस वुड हैव मेंट कि मैं अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी भी कम दूंगा। अगर यहाँ पे अपने एम्प्लॉयज़ को फाइव हंड्रेड डॉलर पर एम्प्लॉय में सैलरी दे रहा था तो यहाँ पे हो सकता है मैं हंड्रेड डॉलर की सैलरी दे रहा हूँ किसी को। अब ये एम्प्लॉय स्पेंडिंग भी क्या करेगा, he will spend low income, low luxury पे जाएगा, लो क्लोथ्स खरीदेगा, कम चीज़ें खरीदेगा ये, जिसकी वजह से जो बिजनेस ऑनर्स हैं, फर्दर शॉप ऑनर्स एंड जिनके होटल्स हैं, उनके पास भी इनकम क्या हो जाएगी, they will also get limited income. उस लिमिटेड इनकम की वजह से वो लोग भी आगे स्पेंडिंग उनकी क्या हो जाएगी, the spending of the people जो कि फाइनल में फॉल करते थे, जिनसे ये एम्प्लॉयज खरीद रहे थे, इट विल ऑल्सो रिड्यूस। और इस रिडक्शन को, इस रिडक्शन की वजह क्या बनी, माय लो इनिशियल इन्वेस्टमेंट। तो मल्टीप्लायर का कॉन्सेप्ट ये चीज बताया करता था कि जितनी आपकी ज्यादा इनिशियल इंक्रीज होता है, इनिशियल एक्सपेंस यानी इनिशियल इन्वेस्टमेंट जितनी आपकी ज्यादा होती है, वो ट्रिकल डाउन होती है towards the rest of the people जो सप्लाई चेन में फॉल कर रहे हैं, जो उस पूरी चेन में फॉल करते हैं। आपने अपने एम्प्लॉय को सैलरी देनी है, एम्प्लॉय ने जाके दुकान से चीजें खरीदनी है, और ये सारी चीज़ें हम लोग जो, अ, पूरे अपने लेक्चर के अंदर पढ़ते थे। अब इस तरह से जो प्रोसेस ट्रिकल डाउन हो रहा है, जितनी ज़्यादा इनिशियल इन्वेस्टमेंट उतने ज़्यादा फर्दर लोग जो हैं वो भी इंजॉय करेंगे इस चीज़ को। इस कॉन्सेप्ट को बोला जाता था मल्टीप्लायर कॉन्सेप्ट। और यही चीज़ हमारे जो बुक है उसके अंदर भी यहाँ पे यही चीज़ सारी की सारी लिखी हुई है। तो this is not aggregate demand, this is not inflation. Inflation का मतलब होता है कि your prices of the goods are increasing, ये, ये यहाँ से नहीं रिलेट करता। इनिशियल एक्सपेंस की वजह से आपका आगे मच लार्जर फाइनल इंक्रीज होना नेशनल इनकम के अंदर, this concept was known as the multiplier concept. ठीक हो गया। अब let's move towards the next one. Example number two की तरफ जरा मूव करते हैं। एग्जाम्पल नंबर टू जो है बहुत ही आसान किस्म का एमसीक्यूज था जो कि एग्जामिनर ने दिया था इन दीज टू, अ, जो हमारा सितंबर 2022 तक हम लोग जो इस रिपोर्ट को सॉल्व करें, सॉरी अगस्त 2022 तक। क्वेश्चन है which of the following statements defines organisational culture. अब ऑर्गेनाइजेशन कल्चर का जब ये एमसीक्यूज आया था तो काफी लोगों ने एक बड़ी मिस्टेक कर दी थी, that they directly went for answer number A कि भाई the values, norms, practices that shape society. अब ठीक है ये ऑर्गेनाइजेशन कल्चर से थोड़ा बहुत लिंक करता है, लेकिन अगर आपको याद हो चैप्टर नंबर थ्री कैप्लन, इसके अंदर हम लोगों ने जितनी भी डेफिनेशंस पढ़ी, डिफरेंट राइटर्स की डिफरेंट डेफिनेशंस थी। ठीक है, कुछ की डेफिनेशंस काफ़ी ज़्यादा लेंथी डेफिनेशंस है, कुछ की डेफिनेशंस काफ़ी ज़्यादा ट्रिकल डाउन डेफिनेशंस है, कम छोटी डेफिनेशंस है। लेकिन हम लोगों ने एक चीज़ पढ़ी थी कि भाई जब भी हम लोग बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन कल्चर के बारे में तो उसके लिए हमारा आंसर क्या होता है, the way we do things around here, the accepted way of behaving and doing business, वो कल्चर कहलाता है। अब इसमें ऑप्शन नंबर ए तो फॉल नहीं करता बिल्कुल भी। ऑप्शन बी में वो कहता है the system by which activities are directed and controlled, ये आपके इंटरनल कंट्रोल्स होते हैं जिनके थ्रू आप कंट्रोल कर रहे होते हो कि आपने क्या चीज, क्या काम किस तरीके से करना है, these are the internal controls, ठीक है। इसके बाद अगला मतलब ऑप्शन बी भी ना हुआ। ऑप्शन सी के बारे में कहते हैं social relationships and informal communication networks, ये आपका इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन होती है, these are not organisation culture, ये इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन चैप्टर नंबर 2 के अंदर हम लोग पढ़ते थे ऑर्गेनाइजेशन के, अ, जो हम लोगों ने डिफरेंट स्ट्रक्चर्स पढ़े थे वहां पे हम लोगों ने इन, इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन पढ़ी है। इसके बाद ऑप्शन नंबर डी आता है the accepted way of behaving and working, yes this is the correct option, और यही हमारी डेफिनेशन बनती है ऑर्गेनाइजेशन कल्चर की। अब values, norms and practices that shape society, इसके बारे में अगर बात करें, ये किसी एक राइटर ने बोला था, ये सारे राइटर ये बात नहीं बोलते थे। ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन कल्चर का जो डेफिनेशन थी, ऑर्गेनाइजेशन कल्चर की जो हम लोग डेफिनेशन पढ़ते थे, that was the option number 4, the accepted way of doing business, ठीक है। अगर इससे हम लोग आगे मूव करें, this was the question number 2। अब अगर हम लोग आगे देखें तो क्वेश्चन नंबर 3 उसने पूछा है, और इसके लिए दोबारा मैं आपको लेके जाऊंगा हमारे नोट्स की तरफ। If you guys remember clearly, तो मैं जो मेरे से पढ़ते हैं, जो students those who study from me, I always give them notes. Chapter 17 के मैंने बने बनाए नोट्स दिए, और नोट्स के बारे में मैंने खास बात बोली है कि that these notes are directly linked with the MCQs. Book के अंदर काफ़ी चीज़ें अननेसेसरी हो जाती हैं जो कि पेपर में ना कभी पूछी गई और ना कभी पूछी जाएंगी। उन चीज़ों को कवर अप करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं अपने नोट्स। अगर मैं अब आपको चैप्टर 17 के नोट्स दिखाऊं तो पूरे चैप्टर 17 को इस तरह से 5-6 पेजेस के अंदर अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके दिया गया है ताकि it is easier for the students चीज़ें याद रखने में। अब मनी लॉन्ड्रिंग का जो बुक के अंदर अगर आप देखें तो मनी लॉन्ड्रिंग को काफ़ी ज़्यादा डिटेल में एक्सप्लेन किया गया और इतनी डिटेल में आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, और अगर पढ़ भी लेंगे तो it will not be asked in the exam. Yes, understanding देने की ज़रूरत है तो वो मैं दे देता हूँ विद इन द लेक्चर्स काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन करके, लेकिन नोट्स वो हमेशा छोटे से होते हैं। अब यहाँ पे उसने क्वेश्चन पूछा, Dennis may be guilty of which, अच्छा, Dennis is in, Dennis is employed as the accounts manager in a company that is trading in a legitimate, legitimate activity, ठीक है। The company was established to receive funds that were acquired from illegal sources. अच्छा, कंपनी को जब बनाया गया था तो उस वक्त इलीगल फंड्स के थ्रू उस कंपनी को बनाया गया था। मतलब स्टेप नंबर वन, स्टेप नंबर 1 क्या होता था? You have occupied illegal source of money, आपके पास इलीगल मनी आ गया। Now when you invest that money, जब सबसे पहली दफा आप उसको इन्वेस्ट करते हो, दैट इज स्टेप 1, और उसको बोला जाता था प्लेसमेंट। यानी कि उस वक्त जब कंपनी को बनाया गया तब किया गया प्लेसमेंट, और ये बात डेनिस को पता है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं 3 स्टेप्स कौन से होते हैं हमारे नोट्स में। स्टेप नंबर 1 होता है placement, illegal cash is invested into a legitimate business like stock exchange. किसी भी फर्स्ट स्टेप जब आप मूव करते हो, फर्स्ट इन्वेस्टमेंट करते हो अपने इलीगल कैश की, उसको बोला जाता है प्लेसमेंट। लेकिन उसका क्वेश्चन क्या है? अब एग्जामिनर ने कंफ्यूज किस तरह किया? एग्जामिनर ने एक चीज ऊपर प्लेसमेंट की दे दी, नीचे उसने क्या क्वेश्चन पूछा? Dennis may be guilty of which two money laundering offences. Dennis इस चीज में कब गिल्टी है? देखो Dennis is not involved in money laundering actually. Dennis वो बंदा नहीं था जिसने ये प्लेसमेंट की, तो इस चीज का गिल्टी वो नहीं है, लेकिन डेनिस को तो पता है, डेनिस को तो इस बारे में पता है ना कि भाई वो कंपनी जो बनाई गई इलीगल फंड्स के थ्रू बनाई गई। तो हम लोग अपने पास पढ़ा करते थे कि दो किस्म की ऑफेंसेस होती हैं। Money laundering itself is an offence जिसके लिए हम लोगों ने पूरा सब कुछ नीचे पढ़ा, लेकिन इम्प्लीकेशंस ऑफ फ्रॉड वगैरह ये सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ी, लेकिन हम लोगों ने पढ़ा था कि ऑफेंसेस की अगर बात करें तो वो सिर्फ दो किस्म की होती हैं। The number one offence is failure to report, के आप, आपको पता है कोई मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, कोई प्लेसमेंट हुई है, कोई लेयरिंग हुई है, जो हम लोग सब कुछ पढ़ते हैं, तीन स्टेप्स पढ़ते हैं, प्लेसमेंट हो रही है, लेयरिंग हो रही है, इंटीग्रेशन हो रही है, कोई एक स्टेप चल रहा है और आप बताते नहीं हो किसी को, या तो फिर आप इन्वॉल्व हो किसी तरीके से और आप बता नहीं रहे। एक this is the number one offence. लेकिन tipping off was the second offence कि आपको पता है कोई बंदा मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा है and you are not telling the authorities, मतलब दो किस्म के ऑफेंसेस हो गए। अब यहाँ पे उसने क्वेश्चन क्या पूछा, Dennis may be guilty of which two money laundering offences. A में कहता है assisting another retain another assisting another to retain the benefit of the crime, कि भाई किसी बंदे ने मनी लॉन्ड्रिंग कर लिया, आप उसको असिस्ट कर रहे हो, किसी को बता नहीं रहे, उसकी चीजें छुपा रहे हो और ठीक तरीके से किसी को अथॉरिटी को बता नहीं रहे कि ये बंदा मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है। डेनिस ये काम कर रहे हैं, Dennis is employed as the accounts manager. एक अकाउंट्स मैनेजर को नहीं पता होगा तो किसको पता होगा ये बात। अब डेनिस असिस्ट ही कर रहे हैं ना एज एन अकाउंट्स मैनेजर, वहां पे एम्प्लॉय है, उस कंपनी को असिस्ट कर रहे हैं कि वो ग्रो करे, अपने प्रॉफिट्स बनाए, and you are assisting that person जिसकी वो कंपनी है कि वो प्रॉफिट्स बनाए, वो लेजिटिमेट फंड्स को इलीगल फंड्स में बदले, and you are helping that person. तो आप किस चीज के, किस चीज के ऑफेंस में हो? You are doing a failure to report because आप, आपको पता है समवन इज इन्वॉल्व और आप उसके साथ काम भी कर रहे हो और किसी को बता भी नहीं रहे। ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास एक ऑफेंस ये वाली हो गई। दूसरी, दूसरी ऑफेंस क्या है? एक्विजिशन, पोजेशन और यूज ऑफ क्रिमिनल प्रोसीड्स आपके पास तो नहीं थे ना। दूसरी ऑफेंस ये वाली तो नहीं बनती because Dennis was not the person जिसने फंड्स को, इलीगल फंड्स को एक्वायर किया, किसी और ने किया था। डेनिस वो बंदा नहीं है जिसके पास पोजेशन में इलीगल फंड्स हैं, वो कोई और बंदा था। और यूज ऑफ क्रिमिनल प्रोसीड्स आपने नहीं, डेनिस ने ये चीज नहीं एक्वायर की, डेनिस इस चीज में नहीं इन्वॉल्व, डेनिस को बस बात पता है, वो किसी को बता नहीं रहा। अच्छा, ऑप्शन सी, कंसीलिंग और कंसीलिंग और transferring proceeds to avoid prosecution, कि आप क्या करते हो, अपने पास किसी, अ, आपने कोई इलीगल फंड्स लिए, इलीगल फंड्स को आपने छुपा लिया ताकि आपको कोई पकड़े ना। तो this is also not, Dennis is also not involve in this, क्योंकि डेनिस के पास फंड्स नहीं आए। फंड्स किसके पास गए? फंड्स गए कंपनी जिस बंदे ने बनाई थी उस बंदे के पास फंड्स गए। Dennis is not involve in taking the funds, Dennis is only, only involve कि उसको इस बात के बारे में पता है कि ये इलीगल सोर्सेज से कंपनी बनाई गई है।
अच्छा, ऑप्शन डी क्या कहता है? मतलब ऑप्शन सी तो गलत हो गया। ऑप्शन डी क्या कहता है? फेलियर टू डिस्क्लोज नॉलेज और suspicion of money laundering. Yes भाई, डेनिस इस चीज में इन्वॉल्व है। Dennis is involve in this because Dennis को इसके बारे में पता है कि मैं एक अकाउंट्स मैनेजर हूं, मैं इस कंपनी के लिए काम कर रहा हूँ, ये एक लेजिटिमेट बिजनेस कर रही है, लेकिन जिस प्रोसीड से ये कंपनी बनाएगी दोज वर इलीगल। तो मेरे पास ऑप्शन करेक्ट बनता है option number A and option number D. ठीक है, अगर इससे हम लोग आगे हैं, अब यही सारी बातें इधर एग्जामिनर रिपोर्ट में नीचे भी लिखी गई हैं। अगर इससे हम लोग आगे मूव करें तो एग्जाम, एग्जाम्पल नंबर 4 कहती है learning activities are sometimes categorized as education, training and development. अगर थोड़ा सा रिकैप दूं तो हम लोग, अ, लर्निंग, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग के बारे में पढ़ते थे। Chapter number, uh, I think twenty, twenty के राउंड अबाउट एक चैप्टर था जिसमें हम लोग पढ़ा करते थे, और इस चैप्टर में हम लोगों ने, मैंने आपको अपने नोट्स के अंदर पूरी एक चीज़, पूरी एक बना के दी थी। रुके मैं आपको दिखाता हूँ। अब these are the notes of chapter number 22 जो कैप्लन के हिसाब से मैंने आप लोगों को नोट्स दिए हुए टू ऑल द स्टूडेंट्स। अब इन नोट्स के अंदर मैंने आपको बताया है एज बिफोर कि ये वो नोट्स हैं जो कि डायरेक्टली लिंक्ड है विद द एमसीक्यूज। अगर आपको इनके ऊपर ग्रिप है तो आपको हर किस्म का एमसीक्यूज आप सॉल्व कर सकते हो। खैर, अगर हम लोग यहाँ पे नीचे मूव करें तो यहाँ पे मैंने डिफ्रेंशिएट दिया था, अब डिफरेंस बताया हुआ है between education, training and development, इन तीनों के दरमियान में। अब एजुकेशन क्या चीज़ होती थी, जो कि बेसिक इंस्ट्रक्शंस, जहाँ पे बेसिक चीज़ें हम लोग सीखते थे और इसके आखिर में एक एग्जाम होता है, that is known as education. A general instruction, personal and broadly based, कि आपके लिए पढ़ाया जा रहा होता है, और ये quality of education can only be assessed when the learner moves to future jobs. के क्वालिटी कैसे मिली आपको एजुकेशन की, ये सिर्फ आप तब देख सकते हो जब आप कल को जाके जॉब करोगे एंड यू विल अंडरस्टैंड कि क्या जो आपने सीखा था वो ठीक सीखा था या नहीं ठीक सीखा था। जैसे कि आप, अ, क्लास नंबर 1 2 3 4 में जो प्लस माइनस करना सीखते हो, आपको पता लगता है आपको ठीक से आता है जब आप सेकंड ईयर में पहुंचते हो, फर्स्ट ग्रेड पढ़ते हो, सेकंड ग्रेड पढ़ते हो, फिर जब आप बैचलर्स कर रहे होते हो तो वही इन्फॉर्मेशन आपकी यूटिलाइज हो रही होती है। फिर फ्यूचर में जब आप जॉब पे जाते हो, बैचलर्स में जो आपने पढ़ा है वही चीज़ यूटिलाइज हो रही है। मतलब आपको कब पता चलता है कि आपकी एजुकेशन अच्छी हुई है, फर्स्ट ग्रूमिंग अच्छी हुई है या नहीं हुई, जब आप फिजिकली जाके उस चीज़ को यूज करते हो। ट्रेनिंग क्या चीज़ होती है? ट्रेनिंग इज समथिंग जो कि प्लान्ड होती है, एक प्लान्ड और सिस्टमैटिक तरीके से आपको सिखाया जाता है काम। मेरे पास एक एम्प्लॉय है, मैं उसको ट्रिप ट्रेनिंग कराऊंगा, दिस वुड मीन कि मैं उसके बिहेवियर में कुछ चेंजेस लेकर आ रहा हूँ, और at the end of the training हो सकता है कि उसमें कोई ना कोई एग्जाम भी हो, लेकिन it is not a hundred percent guarantee कि वहां पे कोई एग्जाम होगा या नहीं होगा। This is known as training. अब इसकी खास चीजें क्या थी कि एक प्लान्ड प्रोसेस होगा, ये इम्प्रूव करेगा, जो भी बंदा, जो भी एम्प्लॉयर ट्रेनिंग ले रहा है उसकी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करेगा ये, और ये जॉब ओरिएंटेड होता है। मतलब ट्रेनिंग के बारे में आप उसी वक्त पता लगा सकते हो कि कैसी क्वालिटी की ट्रेनिंग आपको मिली, बिकॉज ये कोई एजुकेशन नहीं है कि कल को जाके आपको पता चलेगा कि how better are you at doing your job.
ये आपको उसी वक्त पता चल जाता है। एजुकेशन को छोड़ दो, ट्रेनिंग का आपको उसी वक्त पता चलता है जिस वक्त आपने ट्रेनिंग ली, जाके दोबारा काम शुरू कर किया और अगर आपकी परफॉर्मेंस इंप्रूव हुई है, दिस मीन्स कि you have trained very well, आपको जो ट्रेनिंग प्रोवाइड की वो की गई वो बहुत अच्छी ट्रेनिंग थी। डेवलपमेंट क्या होती थी? डेवलपमेंट वो चीज़ होती थी जहां पे बंदा खुद, वो एम्प्लॉय, आप उसको कोई ट्रेनिंग नहीं दे रहे, आप उसको कुछ नहीं सिखा रहे, लेकिन वो बंदा खुद से सीख रहा है किसी तरीके से, ठीक है। द ग्रोथ और realization of a person's ability and potential through conscious और अनकॉन्शियस लर्निंग एंड एजुकेशनल एक्सपीरियंसेस, कि आप जैसे जैसे एजुकेशन ले रहे हो and you are doing trainings, इसके साथ साथ आप कुछ और भी सीख रहे हो। आपने कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे बढ़ानी है, लीडरशिप कैसे स्किल्स कैसे बढ़ानी है, मैनेजमेंट स्किल्स कैसे बढ़ानी है, टाइम मैनेजमेंट स्किल्स कैसे बढ़ानी है, अच्छी करनी है, ये सब कुछ आपको सिखाया नहीं जाता। You develop these skills in yourself. Development क्या होती है कि खुद से कुछ सीखना कॉन्शियसली या फिर unconsciously rather than taking a training और एजुकेशन, ठीक है। अब अगर हम लोग आए एग्जामिनर रिपोर्ट की तरफ, तो एग्जामिनर रिपोर्ट में क्वेश्चन यही है कि उसने डिफरेंट एक, दो, तीन एंड नंबर फोर, चार उसने हमें दिए हुए हैं यहाँ पे सिनेरियोज, और वो पूछ रहे हैं इज दिस एजुकेशन और इज दिस ट्रेनिंग या फिर डेवलपमेंट, इसके बारे में बताना है। अच्छा, अगर हम लोग सबसे पहले वाले की तरफ अगर इस वक्त आ जाएं तो वो क्या कहता है? वो कहता है कि as a newly appointed team leader, अच्छा संजय को हम लोगों ने टीम लीडर बना दिए, ठीक है, वो न्यूली अपॉइंटेड एक नया टीम लीडर है। Sanjay is attending a two day event to increase his awareness of leadership skills. भाई जिस चीज में वो भी न्यूली अपॉइंट हुए उसी चीज से जाके वो सीखने लगे, उसी चीज के लिए जाके वो कुछ ना कुछ नया सीखने लगे। अब इस बात का क्या मतलब है, चाहे वो टू डे इवेंट हो या चाहे वो एक आपका प्लान्ड एंड सिस्टमेटिक अप्रोच हो, लेकिन जो काम उसने अपनी जॉब पे करना है उसी चीज के लिए जाके वो कुछ नई चीज सीखने लगे। हम लोग एजुकेशन में पढ़ते थे कि उस वक्त हम लोग यहाँ पे अन, हम लोग एक ओवरऑल जेनेरिक चीजें सीख रहे होते, कुछ टू द पॉइंट बात नहीं सीख रहे होते। भाई संजय इस वक्त जो भी सीखने लगा है वो सिर्फ इसलिए सीख रहा है कि वो अपनी जॉब पे वो एक लीडर बना है, लीडरशिप स्किल्स जाके सीखने लगे। तो वो जो कुछ भी सीख रहा है डायरेक्टली उसका परफॉर्मेंस, डायरेक्टली उस संजय की परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी अपनी जॉब पे एज अ लीडर। तो ये एजुकेशन तो ना, ना हुआ, बिकॉज एजुकेशन किस चीज के लिए होती थी? एजुकेशन होती थी आप जेनेरिक ओवरऑल एक ग्रुप ऑफ चीजों की अंडरस्टैंडिंग ले रहे हो, तो this is not the correct option. अच्छा, अगर डेवलपमेंट की बात करें, डेवलपमेंट भी लॉन्ग टर्म होता था, इनिशियली उसी वक्त इंपैक्ट नहीं आता था। यहाँ पे अगर संजय की बात करें तो संजय ने चीज को सीखा, संजय ने लीडरशिप स्किल सीखी और वापस जाके जब वो अपनी जॉब पे जाएगा एज अ लीडर, वहां पे वो क्या अच्छा लीडर बन जाएगा। तो और एट दैट सेम टाइम उसकी जॉब की परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी। डेवलपमेंट के बारे में हम लोग यही पढ़ते थे ना कि लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म इंपैक्ट होता है, तो ये भी कोई ठीक करेक्ट नहीं है। तो ठीक ऑप्शन क्या है यहाँ पे? ट्रेनिंग है कि संजय ट्रेनिंग एक लीडर बना, उसने जाके लीडरशिप स्किल सीखी और वापस जाके वो अपना एज अ लीडर जब काम करेगा तो उसकी परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी। यही तो हम लोग पढ़ते थे ट्रेनिंग के अंदर कि आप जॉब के लिए कुछ सीखते हो और आपकी परफॉर्मेंस उसी वक्त बेहतर हो जाती है जॉब में। So this is known as training, ठीक है।
अच्छा, इसी, इसी से अगले सिनेरियो के अगर हम लोग ऊपर आए तो वो क्या कहते हैं, Tania works abroad, she is learning the language in order to do her job better and at the end of the program her skills will be assessed by examination and a certificate awarded. भाई बाकी कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। ज्यादातर जब भी आपका एग्जाम हो रहा होता है तो हमने एक सिचुएशन तो पढ़ी हुई है ना कि एग्जाम जब भी एट द एंड हो रहा होगा तो वो डेवलपमेंट नहीं होगी, तो यहाँ पे तो डेवलपमेंट जीरो हो गया, डेवलपमेंट को तो हमने टेक ही नहीं करना। अच्छा, अब यहाँ पे मसला है ट्रेनिंग हो रही है या फिर एजुकेशन हो रही है। हम लोगों ने ये चीज पढ़ी है कि जब भी हम लोग कोई इंफॉर्मेशन देते हैं, ये यहाँ पे अपने जॉब को अच्छा करने के लिए क्या करिए, न्यू लैंग्वेज सीख रही है तानिया। लेकिन एक सवाल है मेरा आपसे, क्या न्यू लैंग्वेज सीखने के बाद वो अपने जॉब पे बेटर परफॉर्म कर सकेगी? क्या न्यू लैंग्वेज सीखने के बाद वो अपनी जॉब को अच्छे तरीके से यूज कर सकेगी? क्या इमीडिएट इंपैक्ट आएगा कि उसकी परफॉर्मेंस एकदम अच्छी हो जाएगी? अगर वो सेल्स मैनेजर है तो वो ज्यादा सेल्स करने लगेगी। हाँ, आप ये बोल सकते हो कि यार अगर वो एक नई लैंग्वेज सीख रही है, कस्टमर्स के साथ बोलने में आसानी होगी तो उसकी ट्रेनिंग हो रही है ये, क्योंकि डायरेक्ट इंपैक्ट जॉब के ऊपर आ रहा है। लेकिन this is more linked towards किस चीज के साथ, आपकी लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस के साथ लिंक्ड है। कल को आपका इसका फायदा होगा अपने सीनियर के साथ डील करते हुए, मैनेजर के साथ, कस्टमर के साथ, ये एक लॉन्ग टर्म इंपैक्ट आएगा। आहिस्ता आहिस्ता खुद को इंप्रूव करोगे आप। And at the same time at the end यहाँ पे क्या हो रहा है, एग्जाम भी हो रहा है। जब एग्जाम हो रहा होता है तो हम लोग कहते हैं 99% केसेस के अंदर एग्जाम हमेशा किस चीज में, एजुकेशन में, तो आंखें बंद करके इधर टिक लगा दो, ठीक है। अच्छा, अगर डिटेल में भी जाए तो आपका लॉन्ग टर्म इंपैक्ट आ रहा है, शॉर्ट टर्म इंपैक्ट नहीं है। जॉब आपकी बेहतर हो रही है लेकिन लॉन्ग टर्म में हो रही है, तो ये भी अगेन एजुकेशन है, ट्रेनिंग नहीं है फिर ये। अच्छा, इससे आगे Veronique is an experienced manager, she has been selected to attend a management program at a prestigious business school. The program is open to those with high potential for career advancement. There is no examination. अच्छा भाई, अगर एग्जामिनेशन नहीं होती तो मतलब वो एजुकेशन भी नहीं होती, वो तो हो गया क्रॉस। रह गई पीछे ट्रेनिंग या फिर डेवलपमेंट। ये एक क्वेश्चन है, इस चीज के बारे में नहीं समझ आएगी हमें। अब इसको जरा गौर से पढ़ते हैं। वेरोनिक एक एक्सपीरियंस्ड मैनेजर है, उसको सेलेक्ट किया गया है कि वो मैनेजमेंट प्रोग्राम अटेंड करे एक बहुत अच्छे बिजनेस स्कूल में। उस पे लाजमी इस चीज को नहीं किया गया कि उसने ये प्रोग्राम अटेंड करना है। She has her own will and own choice to attend या फिर ना अटेंड करे, उसको सिर्फ सेलेक्ट किया गया। और डेवलपमेंट कौन करता है? डेवलपमेंट किस तरह से होती थी? अपनी मर्जी से होती थी। ट्रेनिंग आपको करना जरूरी होती है, डेवलपमेंट जो होती है वो अपनी मर्जी से होती है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन डेवलपमेंट है, बिकॉज तानिया की, सॉरी वेरोनिक की मर्जी है वो अटेम्प्ट करे, वो अटेंड करे इसको या फिर ना करे। So this is the correct option. Training again zero हो गया यहाँ पे। इससे आगे Vyas is a teller in a foreign exchange bureau. अच्छा, एक टेलर, टेलर कौन होता है? टेलर वो होता है कि एक्सचेंज ब्यूरो के अंदर या किसी भी कंपनी में टेलर कौन होता है जो कि फ्रंट डेस्क पे बैठ के कस्टमर्स के छोटे मोटे काम करके दे रहा होता है। जैसे बैंक टेलर जो होता है उसका क्या काम होता है? कैश, आप बिल पे कर रहे हो तो जाओगे बैंक टेलर के पास, कैश निकलवाना है जाओगे बैंक टेलर के पास, ठीक है। इस ये होता है टेलर जो नॉर्मल एक फॉरेन एक्सचेंज ब्यूरो में जब आप फॉरेन करेंसी एक्सचेंज कराने के लिए जाते हो, फॉर एग्जांपल आप जाके पाउंड्स खरीदते हो F1 की फीस जमा कराने के लिए, जिस बंदे से करवाते हो, जो, जो बंदा फ्रंट डेस्क पे बैठ के आपको यहाँ पे बैठा हुआ होता है और आपको पीकेआर की जगह या फिर इंडियन रुपीस की जगह, आईएनआर की जगह या फिर, सॉरी आईडीआर होता है, आ, फिर उसकी जगह आपके दरम्स की जगह, डीआरएच की जगह पे आपको जो पाउंड्स दे रहा होता है, he is known as teller. अब उसने कौन सा कोर्स लिया? And is learning about new anti money laundering legislation which requires him to pass a multiple choice assessment, यानी at the end of this new course वो एक एमसीक्यू टेस्ट देगा, यानी कि एक एग्जाम देगा, और एग्जाम डेवलपमेंट में नहीं होता। अब एग्जाम के बारे में पता है ज्यादातर वो किधर होता है, ज्यादातर वो इधर होता है, एजुकेशन के अंदर होता है। अभी मैं टिक नहीं लगा रहा, सिर्फ मैंने अज्यूम की ये चीज, ये ट्रेनिंग भी हो सकती है, लेकिन अब यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन किस चीज की है? एक टेलर जो आपको सिर्फ पैसे एक्सचेंज करके देता है, उसका क्या काम कि वो मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में सीखे, वो अपनी मर्जी से कुछ सीख रहा है, ये चीज उसको लॉन्ग टर्म में हेल्प करेगी ना। ये एंटी मनी लॉन्ड्रिंग की लेजिस्लेशन सीनियर बंदों का काम है सीखना, एक मैनेजर का काम है, एक डायरेक्टर का काम है, ताकि कोई भी मनी लॉन्ड्रिंग हो रही हो वो एकदम से जंप इन करे, ऑपरेशंस को रोक दे, ठीक है, या रिपोर्ट कर दे टू द राइट पर्सन। अब इसका टेलर का क्या काम मनी लॉन्ड्रिंग का? वो तो अपनी मर्जी से एक चीज को सीख रहा है, एक सिस्टमैटिक अप्रोच के थ्रू नहीं सीख रहा, एक प्लान अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने के लिए नहीं सीख रहा। जैसे संजय यहाँ पे अपनी परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के एक लीडर बना था और लीडरशिप बेहतर करने के लिए लीडरशिप स्किल्स उसने सीखे थे, यहाँ पे यही जो बंदा है वायस जो है, वो जाके इसलिए नहीं सीख रहा कि वो अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करे, वो अपनी मर्जी से एक कोर्स को सीख रहा है। तो this is not training. Training के अंदर आप एक कोर्स अपनी जॉब को इंप्रूव करने के लिए सीखते हो, अपनी परफॉर्मेंस जॉब के अंदर इंप्रूव करने के लिए सीखते हो, यहाँ पे आप अपनी मर्जी से सीख रहे हो, so this is an education, ठीक है। अगर इसी से आगे आया जाए अब तो, अ, जो हमारे पास क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर 5 उस पर मूव करते हैं। क्या कहता है एग्जाम्पल नंबर 5 है, Which two of the following are direct benefits of using information technology as means of improving personal effectiveness? आपको याद है chapter number, let me tell you guys, थोड़ा सा रिमाइंड करवाने दें, this is chapter number 24। Yes, chapter number 24 के अंदर हम लोग पर्सनल इफेक्टिवनेस एट वर्क का जो मैंने आपको नोट्स दिए हुए थे उसके अंदर अगर हम लोग नीचे आए तो यहाँ पे राइट हेयर, राइट हेयर, ये देखो, इसमें पूछा है उसने क्वेश्चन क्या पूछा, which two of the following, कोई दो ऐसे बेनिफिट्स बताने हैं जिसकी वजह से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को अगर यूज करो तो मेरी पर्सनल इफेक्टिवनेस इंक्रीज होगी। अब हम लोगों ने पढ़ा था कि मैं ईमेल यूज करता हूँ। In the personal effectiveness at work में जब हम लोगों ने आईटी को बात करी थी कि आईटी किस तरह से हेल्प आउट करती है, तो वी हैव रेड इट कि ईमेल से आप हेल्प ले सकते हो, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है, ईडीआई इलेक्ट्रॉनिक डाटा एक्सचेंज होता है, इंट्रानेट्स होते हैं, ऑफिस ऑटोमेशन होती है, होमवर्क होती है। इस सब कुछ से एक चीज तो मुझे नजर आ रही है कि मेरा काम बड़ा जल्दी होगा। इससे पहले जब मैंने ईमेल नहीं भेजनी होती थी, मैं अपना लेटर भेजता था, I used to send a letter और वो letter two to three working days के अंदर मेरे कस्टमर या किसी भी बंदे तक वो डिलीवर होता था। आज मैं वही चीज़ फिफ्टीन सेकंड्स के अंदर मेल के थ्रू कर सकता हूँ। इससे पहले मुझे ट्रैवलिंग करनी पड़ती थी मीटिंग्स के लिए, but now I can do it from video conferencing. EDI होती थी, डाटा भेजना होता था, तो अब पहले आप प्रिंटिंग करते थे रिकॉर्ड्स की, अप्रूवल कराते थे सीनियर इंडिविजुअल से और उसके बाद उसको कस्टमर तक भेजते थे। Now you can directly do it by EDI, आपको प्रिंट करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। इंट्रानेट्स क्या चीज़ थी, एक जगह आप अगर अपने कंट्री अपने लोकेशन से बाहर भी हो, कहीं दूर हो, तो you can access all the information that you want with for the company intranet के थ्रू। ऑफिस ऑटोमेशन होती थी और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वगैरह हो गए, जिसमें आप काफ़ी ज़्यादा काम कम टाइम में कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे एक चीज़ नज़र आ रही है कि मैं अपना हाई ज़्यादा काम कम टाइम में कर सकता हूँ अब, ठीक है। I can do my work more quickly. इस तरह का कोई ऑप्शन है यहाँ पे, which minimizing the work routine, performing routine tasks more quickly. Yes, routine में जो काम करना होता है, ईमेल भेजना, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना, पहले लेटर्स भेजना पड़ते थे, कम्युनिकेशन स्पीड अप हो गई, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ट्रैवलिंग नहीं करनी पड़ती, जो कुछ अभी मैंने आपको पढ़ाया, इस ये सारे क्या थे, these were my routine tasks. ये तो मैं नॉर्मली भी करता था जब आईटी नहीं था, बीच में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं थी, कंप्यूटर्स नहीं थे, जब इंटरनेट नहीं हुआ करता था, लेकिन अब इसकी वजह से मेरा काम बड़ा जल्दी होता है ऑफिस में। तो option B yes is the correct option. अच्छा, ए को जरा छोड़ते हैं, सी के ऊपर आते हैं। सी में उसने लिखा है this is an advantage prioritizing task, ये एक एडवांटेज होगा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजह से। भाई एक बात जरा आप सुने, अगर इन्हीं नोट्स पे आप ऊपर आए जरा, राइट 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 हेयर, यहाँ पे मैंने आपको ये फ्रेमवर्क दिया था कि एक चीज आपने याद रखनी है दैट ये प्रायोरिटाइज करना कौन सा काम, अगर आपको एक manager is telling you to do some work, to prepare something and उसको वो चीज भेजनी है, क्या वो आपने अभी करना है या बाद में करना है, इस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली आप उसको जज करते थे and you use to do this work. ऐसा ही था। तो ये आप खुद से जज करते हो कि what work do you have to do right now and what work you do you have to do later on. ये आईटी आपको नहीं इस चीज में हेल्प करा के देता, आपको कंप्यूटर आपका नहीं बता सकता कि आपको क्या काम किस वक्त करना चाहिए, ये आप डिसाइड करोगे, ठीक है। तो prioritising work is not the advantage of IT then. तो ये तो ऑप्शन ना हुआ मेरे पास, इसको मैंने गलत कर दिया। अब ऑप्शन डी रह गया, एलिमिनेटिंग इनपुट एरर्स। मुझे एक चीज बताएं, अगर मैं कंप्यूटर यूज कर रहा हूँ, कंप्यूटर यूज करते हुए आई हैव एक्सेल, अब या छोड़ो बल्कि एक और बड़ी अच्छी एग्जांपल देता हूँ। If I am playing a game upon a computer, और अगर मैं एक गाड़ियों की रेसिंग वाली गेम खेल रहा हूँ, तो मैं वो रेस अगर हार जाता हूँ, रेसिंग गेम खेल रहा हूँ और मैं कीज यूज करता हूँ ना गाड़ियां चलाने के लिए, लाइक दिस, इस तरह से, ये कीज है भाई, बैकवर्ड कीज है, इधर की कीज होती है, इधर की कीज होती है, मैं यूज करता हूँ। अब अगर मुझे कीज ही इस्तेमाल नहीं करनी आती और वो वहां पे आईटी इन्वॉल्व है, वहां पे मुझे आईटी भी हेल्प कर सकती है, कुछ असिस्टेंस मैंने ली हुई है कि यार मुझे हेल्प करो कि ताकि मैं गेम जीतूं, लेकिन अगर मैं ये कीज ही नहीं इस्तेमाल कर सकता तो क्या मुझे वो गेम जितवा सकेगी? क्या वो रेस में जीत सकूंगा? क्या उस गेम को मैं जीत सकूंगा? ऑब्वियसली नो। तो इनपुट मतलब the things that you are inputting into the system. अगर मैं प्रोफेशनल लाइफ पे आ जाऊँ तो एक्सेल यूज कर रहा हूँ, एक्सेल में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ हर किस्म की ट्रांजेक्शन। अब एक्सेल में, Excel is an IT system, right? वो एक कंप्यूटर सिस्टम है, मुझे हेल्प आउट करता है ताकि मैं जल्दी से जल्दी काम कर सकूं, फास्ट ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करूं। लेकिन फॉर एग्जांपल अगर वन थाउजेंड डॉलर की जगह मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं फिफ्टीन थाउजेंड, तो क्या ये मेरी गलती है? आईटी इसको ठीक करेगा? ऑब्वियसली नहीं करेगा। एक्सेल इसको ठीक नहीं करेगा, कंप्यूटर इसको ठीक नहीं करेगा। तो एलिमिनेटिंग द इनपुट एरर्स, वो चीजें जो मेरे कंट्रोल में है, वो चीजें जो मैं कंप्यूटर के अंदर इनपुट करता हूँ, वो तो आईटी नहीं ठीक कर सकता, वो that is not an advantage. ठीक है, एडवांटेज नंबर ए आखिरी ऑप्शन रह जाता है, वो क्या कहता है? मिनिमाइजिंग रूटीन वर्क, कि वो काम जो कि हो सकता है, कुछ ऐसे काम भी हो सकते हैं जो कि आईटी खुद से करके दे दे, जैसे चैट जीपीटी है, you can ask them, ask it about anything, वो आपको ठीक तरीके से गाइडेंस दे देगा, you can do that work. ठीक है, इसी तरह से होम वर्किंग आप कर रहे हो, रिमोट वर्किंग, रूटीन का काम, ऑफिस आना जाना, रूटीन का काम आपका कम हो गया, आपने मिनिमाइज कर दिया अपने रूटीन के काम को। इस तरह से आपने हो सकता है कुछ ऑटोमेटेड चीजें रखी हुई हो, भाई एक्सेल हर सुबह रोज जो है मुझे एक, एक रिमाइंडर दे दे कि मेरा ये काम रहता है, आप वो काम कर लोगे, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। ऑफिस आपके अक्सर प्लस माइनस खुद से करके दे देता है। एक्सेल में जाओगे, जब इस एक्सेल इस्तेमाल करना सीखोगे, बल्कि आपने सीखा होगा M A two and M A one के अंदर, तो उस केस के अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ा कि भाई प्लस माइनस जो होता है वो एक्सेल आपको खुद से करके दे सकता है, आपको कैलकुलेटर पे नहीं करना पड़ता, रूटीन काम आपका कम हो गया। इसी तरह से ये रूटीन का जो काम होता है वो आपका कौन कम करके देता है? Yes, this is an advantage then of the IT के वो आपका रूटीन का काम भी कम करके दे रहे होते हैं। तो option A is also correct. ठीक है, आखिरी क्वेश्चन हमारे पास है which is relevant with this examiner's report, और इसमें हम लोगों ने बहुत आसान सा उसने क्वेश्चन हम लोगों को दिया, और it is not that much of a difficult question जो भी हम लोग करेंगे। क्वेश्चन क्या है? Which of the following actions reflect professional competence and due care in the IFAC IASB code of ethics. अच्छा, इससे पहले कि हम लोग इतने मुश्किल अल्फाजों की तरफ जाएं, what is IFAC, IESBA, इसकी तरफ जाने की कोई जरूरत नहीं है। एग्जामिनर इस तरह के सवाल जरूर पूछता है कंफ्यूज करने के लिए। What is code of ethics? हम लोगों ने एक मेमोनिक पढ़ा था, I cop square. I stands for integrity, C stands for confidentiality, O stands for objectivity, and first P, P दो दफे P square है, professional competence and due care, और आखिरी P stand करता है प्रोफेशनल बिहेवियर से।
ठीक है, ये हमारे क्या थे, फंडामेंटल या फिर कोड ऑफ एथिक्स के अंदर फंडामेंटल प्रिंसिपल्स होते थे। अब यहाँ पे जो उसने बोला है which of the following actions reflect professional competence and due care के यहाँ पे जो नीचे तीन ऑप्शंस दिए गए हैं, इन तीनों में से professional competence and due care का क्या मतलब, कौन सी, कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि professional competence and due care से लिंक्ड है। देखिए इंटेग्रिटी का मतलब होता था being straight forward and honest, आप कोई दो नंबर ही नहीं कर रहे, you are being straight forward and honest in everything. Confidentiality का मतलब होता था आप कोई भी इंफॉर्मेशन किसी और बंदे को नहीं दोगे जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास है। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब होता था being, uh, do not, to not allow bias, conflict of interest और अनड्यू इन्फ्लुएंस ऑफ अदर्स, ताकि आपका किसी भी किस्म का डिसीजन प्रोफेशनल जो था वो चेंज हो जाए। न्यूट्रल होकर डिसीजन लेना है, ऑब्जेक्टिविटी आपको ये कहती थी। प्रोफेशनल बिहेवियर कहता था कि आपने ऐसा कोई भी काम नहीं करना जिसकी वजह से आपका जो प्रोफेशन है वो डिस्क्रेडिट हो। As an accountant, as an ACCA member, आपने कोई ऐसा काम नहीं करना भाई जिसकी वजह से ACCA का, अ, नाम जो है वो खराब हो। अच्छा, what was the final thing, professional competence and due care. Professional competence and due care कहता था कि व्हाट वाज, अब ये दो डिफरेंट चीजें हैं। प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस कहती थी कि भाई आपने सबसे पहले एक्वायर करनी है knowledge, you have to acquire the knowledge, और उसके बाद उसको मेंटेन करना है, यानी अप टू डेटेड रखना है उसको, नॉलेज को, नई नई चीजें सीखनी है, जो चीजें नई आ रही हैं, स्टैंडर्ड्स चेंज हो रहे हैं, F1 की बुक्स के अंदर कोई चेंजेस आ रही हैं तो उनको याद करो जो चेंजेस आ रही हैं। सिर्फ ये नहीं कि पेपर पास कर लिया तो दैट्स इट। ये हमें क्या कहता था, प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस कहता था। एंड ड्यू केयर क्या चीज होती थी कि जो भी काम करो उसको केयर के साथ करो, अप्रोप्रिएट लोगों को काम दो जिनका एक्सपीरियंस हो, जिनकी ट्रेनिंग हुई भी हो, जिनको काम करना आता हो, उन्हें काम दो करने के लिए। अब नीचे ऑप्शंस पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर 1 कहता है ensuring all staff attend professional update training. Yes, ये मैं मेंटेन करने के लिए अपने एम्प्लॉयज को दे सकता हूँ, प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस को मेंटेन करने के लिए मैं कर सकता हूँ, ट्रेनिंग करा रहा हूँ अपने एम्प्लॉयज की ताकि उनके पास अप टू डेटेड इन्फॉर्मेशन हो, बिल्कुल ठीक है, ये professional competence and due care के अंदर आता है, क्योंकि प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस का हमने पढ़ा this is linked with acquiring and maintaining knowledge, तो ट्रेनिंग के अंदर मैं नॉलेज तो ले रहा हूँ ताकि मैं अप टू डेटेड रहूँ, मेरी स्किल्स अप टू डेटेड रहें, तो ऑप्शन 1 इज करेक्ट। दूसरा कहता है keeping the due client confidentiality when asked to reveal client information, कि आप किसी कंपनी का ऑडिट कर रहे हो या उनकी उस कंपनी की डबल एंट्री रिकॉर्ड करते हो, कोई फ्रीलांसिंग कर रहे हो और उस कंपनी के अकाउंट्स मेंटेन करके देते हो आप, तो भाई जो अगर कोई आपसे पूछे ना मुझे इस कंपनी के बारे में थोड़ा सा बताओ और आपने नहीं बताया, तो आपने कौन सा प्रिंसिपल फॉलो किया, कॉन्फिडेंशियलिटी वाला, not the professional competence and due care. ये कॉन्फिडेंशियलिटी से लिंक्ड है, the C, not the final P, professional competence and due care. अच्छा, इससे आगे ensuring that only duly qualified staff work on projects. Yes, बिल्कुल ठीक है, हम लोगों ने ड्यू केयर के अंदर ये चीज पढ़ी थी कि हम लोगों ने सिर्फ उन लोगों को काम देना है जिनका एक्सपीरियंस हो, जो क्वालिफाइड हो, जिनका काम, जिनको काम करना आता हो। तो ऑप्शन 3 में वो क्या कह रहे हैं, ensuring that only duly qualified staff work on the projects, वो लोग काम करें जिनको काम करना आता हो, जो क्वालिफाइड हो। ठीक है, तो option number 1 and 3 are the correct option, not sorry not the B, the C part, यहाँ पे ये रहा।
ऑलराइट, ये आपका था एग्जामिनर की रिपोर्ट, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ फॉर ऑल द स्टूडेंट्स जो कि ACCA का एग्जाम FBT अटेम्प्ट करेंगे, ताकि इससे आपको बड़ा कुछ समझने को आता है। ठीक है, thank you all so much. अगर किसी किस्म का कोई क्वेश्चन हो तो you guys can ask us at any time. And इसके अलावा thank you for watching this video lecture. I hope कि आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा इसके अंदर से। अपना ख्याल रखें and if you have any question do ask. Take care, bye bye.